आपको?
घर यही है, लेकिन जो रणनीति बनाने की जो एरिया है वो पीछे है।
पीछे है, अच्छा।
पीछे वहाँ मुर्गा दारू हमें अगल बगल के लोगों से जानकारी मिली है कि वही पीछे बाउंड्री किया हुआ है, वहीं किचन भी बनाया हुआ, वहीं मुर्गा मछली तमाम शराब वराब वगैरह जो भी उसकी थी, तो दस बीस लोगों को अपने आपराधिक किस्म के लोगों को बुलाता था और लोगों को खिलाता पिलाता।
खिलाता
आए दिन उसकी यहाँ पार्टी हुआ करती थी और ये लोगों को
पूरा एकदम राक्षसी विचार।
पूरा लोगों को एकदम दहशत बैठा देगा। अगर प्रशासन से हम लोग हमेशा यही अपेक्षा लगाते हैं कि शासन प्रशासन हमारे साथ अगर कोई अन्याय करेगा तो शासन प्रशासन के लोग हमारे साथ न्याय करेंगे। वो बताइए, अगर जिस थाने में वो दरोगा होगा वहाँ के लोगों को किस तरह के विचार देता होगा, आरोपियों के हत्यारों के साथ खड़ा होता होगा, ये तो महाकरप्ट दरोगा होगा।
बताइए।
ये तो ये ऐसे शासन प्रशासन में रहने वाले लोग अगर रहेंगे तो आम पब्लिक पब्लिक की सुनवाई कौन करेगा? बुलडोजर नहीं चलाएंगे तो हम लोग जिले पे जाएंगे, डीएम साहब के अंदर धरना देंगे, मुख्यमंत्री साहब से आह्वान करेंगे अगर प्रदेश में और अपराधियों का अगर मकान ध्वस्त किया गया है तो इसका क्यों नहीं किया गया, इसके साथ इतनी हमदर्दी क्यों करी जाएगी? अगर इस अगर ये आदमी अगर इस तरह के इस प्रवृत्ति का आदमी समाज में रहने लायक नहीं है, अगर इस तरह के इंसान और इस प्रवृत्ति के इस सोच के लोग अगर समाज में रहेंगे तो समाज में और लोगों का हाल।
नमस्कार, आप देख रहे हैं PG news, मैं प्रवीण आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, अभी हम लोग कबरुद्दीन गांव में हैं और आपको बता दें कि वही अनुराग हत्याकांड को लेकर अब पूरे देश में ये कहीं न कहीं चर्चा है। कल जिस हिसाब से यहाँ पर नायब तहसीलदार और एसडीएम के मौजूदगी में यहाँ पर जो टीमें आती हैं, जिस प्रकार से यहाँ पर नाप तौल जोख जो शुरू होता है, ऐसा सबको लगने लगा कि अब यहाँ पर बुलडोजर, बाबा का बुलडोजर जो है वो चलेगा। और एक एक अहम जानकारी और आपको बता दें कि ये लालता का वही घर है जहां पर आठ दस लोगों की यहां पर बराबर आए दिने मीटिंग हो, हुआ करती थी। और इसी घर में अगर हम बात करें तो वो मुर्गा वगैरह बनाकर लोगों को खिलाया करता था, पार्टी करता था और यहीं से सारी रणनीति सेट होती थी कि अब गांव में किसके ऊपर कैसे क्या क्या करना है। हमारे साथ आंसू जुड़ रहे हैं, आंसू से हम लोग बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि गांव में क्या कुछ खौफ था और आखिरकार अभी कल यहाँ एसडीएम के मौजूदगी में जो तहसीलदार और तमाम राजस्व विभाग की जो टीम आई यहाँ पर नाप जोख करने के बाद अभी क्या कुछ रिएक्शन हुआ और क्या कुछ होने वाला है। आंसू, क्या लग रहा है आपको कि कल जिस हिसाब से अगर देखा गया यहाँ पर राजस्व की टीम आई और नाप जोख करके गई, क्या लग रहा है?
राजस्व विभाग की टीम आई, नाप जोख करके गई है तो नाप जोख करके चली गई, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा जब तक आप कार्रवाई नहीं करेंगे।
हम्म।
और घटना के दिन ही, जिस दिन घटना हुई तो उस दिन डीएम साहब और एसपी साहब ने आश्वासन दिया कि हम तीन दिन में कार्रवाई कर देंगे।
हाँ, हाँ।
तो आज हमें लग रहा है कि आज छठ पाँच छठवां दिन है, तो अभी तो कार्रवाई कुछ नहीं हुई है।
सातवां, छठवां, सातवां। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
और उसमें अभी दो लोग बाकी भी हैं गिरफ्तारी में, चार लोग गिरफ्तार हुए हैं, तब कार्रवाई कुछ नहीं हुई है अभी।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ
कार्रवाई के नाम पे सब जीरो है, जीरो है।
हाँ, जीरो चल रहा है। तो जिस हिसाब से प्रशासन की टीम लगातार ये कह रही थी कि हम तीन दिन के अंदर जो है वो लोगों को ये एक मैसेज देंगे, एक संदेश देंगे कि इस मामले पर एक बड़ी कार्रवाई होगी, और जिस हिसाब से कल राजस्व की टीम आई और यहाँ पर तुरंत नाप जोख शुरू हुआ, क्या लग रहा है?
अगर वो अधिकारी कर्मचारी कहें हुए तो उनकी बातों का हम सम्मान करते हैं, लेकिन जब तक वो नहीं करेंगे तो हम संतुष्ट कैसे होंगे? आप कार्रवाई करेंगे तो हमें कहने की जरूरत नहीं, कार्रवाई आप करेंगे वो जग देखेगा, सारे लोग देखेंगे, मीडिया के माध्यम, आप लोगों के माध्यम से पूरा देश देखेगा। जो लोग अपेक्षा लगाए हुए बैठे हैं कि ऐसे आतंकवादी कृत्य के आदमी के साथ क्या अंजाम होना चाहिए, वो लोग अगर आप शासन प्रशासन के लोग उस कार्रवाई को करेंगे तो हम लोग कहने की जरूरत नहीं, वो तो लोग देख ही लेंगे।
अगर लालता के घर पर, दोनों घर पर जो जीएस में घर बना हुआ है, ये पूरे गांव का मानना है और राजस्व टीम जो लेखपाल आए थे, सारे लोग ये जांच पड़ताल किए हैं। अगर राजस्व की टीम या फिर प्रशासन की टीम जो है अगर इस घर पर बुलडोजर नहीं चलाती है तो गांव के लोगों की क्या रणनीति है, आप लोग क्या सोच रहे हैं?
देखिए, अगर बुलडोजर नहीं चलाएंगे तो हम लोग जिले पे जाएंगे, डीएम साहब के यहाँ धरना देंगे, मुख्यमंत्री साहब से आह्वान करेंगे। अगर प्रदेश में और अपराधियों का अगर मकान ध्वस्त किया गया है तो इसका क्यों नहीं किया गया, इसके साथ इतनी हमदर्दी क्यों करी जाएगी? अगर इस, अगर ये आदमी, अगर इस तरह के, इस प्रवृत्ति का आदमी समाज में रहने लायक नहीं है, अगर इस तरह के इंसान और इस प्रवृत्ति के, इस सोच के लोग अगर समाज में रहेंगे तो समाज में और लोगों का हाल क्या होगा? और, और माँ अपने बेटे के लिए रोएंगे, और बहनें अपने भाई के लिए रोएंगे, और बाप अपने सहारा ढूंढेंगे बुढ़ाई में, बुढ़ापा आने पे अपने बच्चे का सहारा ढूंढेंगे। लेकिन इस जैसे हवान लोगों ने उनके सहारे को, जैसे होता ना कि ज, जवानी आने से पहले एक मासूम बच्चे के 16 साल की ये लोग हत्या कर देते हैं, जघन्य अपराध करते हैं। अगर हम तो ये चाहते हैं इन लोगों के लिए ऐसा कानून में भी कोई सजा बना ही नहीं होगा जो इस तरह के लोग कत्लेआम कर रहे हैं। सोचिए, उस मासूम का एक, एक परसेंट कोई दोष नहीं था, उसने अपने रास्ते पे घास को साफ किया था। अगर कहीं भी इंसान हो, जानवर हो, अगर जहाँ रहता है वो साफ सफाई करता रहता है कि हमको यहीं रहना, हमको इसी से रास्ते से आना जाना है। लोग साफ सफाई करते हैं और दीपावली के एक दिन पहले बच्चा अपने आने जाने के रास्ते पर अगर रास्ते को अगर घास को साफ कर दिया तो उसमें उसका क्या गुनाह है बताइए। इस लोग की इतनी बड़ी मानसिकता, इतनी गंदी सोच है, इन लोग का शासन प्रशासन और कानून का एकदम डर नहीं है, जरा से डर नहीं कि वो घास करने के वजह से उस बच्चे के सर को कलम कर देते हैं। और उसके बाद लालता यादव और उसके बेटे रमेश और उसका भाई एक पुलिस प्रशासन दरोगा पद पे है, राजेश यादव। वो अगर एक दरोगा के घर के लोगों का ऐसा हश्र हो, उसके घर में अनलीगल हथियार हो और उसकी मानसिकता ऐसी हो,
अच्छा आंसू, एक यहाँ पर एक मिनट आपको रोकना चाहेंगे, आ, आप पूरा बोलिए और बहुत अच्छा आप चीज़ें, चीज़ों को एक्सप्लेन कर रहे हैं। आंसू, अगर जिस दरोगा के घर में इतने बड़े अपराधी, वो दरोगा अगर जिस थाने पर बैठा रहा होगा वहां पर लोगों के लिए कैसा न्याय कर रहा
तो वही चीज तो हम कह रहे हैं। वही भैया हम वही बात कर रहे हैं कि हम लोग, हम लोग, हम लोग किसी पद पे नहीं, लेकिन हम लोग देश में कानून को सबसे सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। शासन प्रशासन से हम लोग हमेशा यही अपेक्षा लगाते हैं कि शासन प्रशासन हमारे साथ अगर कोई अन्याय करेगा तो शासन प्रशासन के लोग हमारे साथ न्याय करेंगे। वो बताइए, अगर जिस थाने में वो दरोगा होगा वहाँ के लोगों को किस तरह के विचार देता होगा, हत-, आरोपियों के हत्यारों के साथ खड़ा होता होगा, ये तो महाकरप्ट दरोगा होगा।
बताइए,
ये तो ये ऐसे शासन प्रशासन में रहने वाले लोग अगर रहेंगे तो आम पब्लिक, पब्लिक की सुनवाई कौन करेगा, सुरक्षा कैसे होगी, गरीबों को न्याय कैसे मिलेगा?
सुरक्षा कैसे होगी? और एक जिम्मेदार पद पे, एक जिम्मेदार
और एक जिम्मेदार पद पे वो दरोगा है, उसके अंदर में कितने सिपाही कार्य करते होंगे। अगर वो इस तरह का लोगों को अगर पनाह देता होगा तो उसके क्षेत्र में कितने नवयुवक अपराध की दुनिया में जाएंगे और उसके घर में अवैध हथियार जो आतंकवादियों के साथ आतंकवाद जैसी घटना करते हैं, आतंकवादियों वाली हस्र, आतंकवादियों वाली विचारधारा उन लोगों की है।
कहाँ से आती है ये?
ये जो लालता यादव था वो झारखंड में ड्यूटी करता था कोल माइन में, वहाँ से बम लाया था, पिस्टल लाया था, वहाँ से तलवारें लाया था। और जिस तलवार से उसने के लोगों से जानकारी मिले, सचो साहब बता रहे थे, वो, वो तलवार को इसने इतने, इतने बढ़िया से धार लगा के रखा हुआ था कि अगर किसी के गर्दन पे चला दोगे तो एक धड़ में कट जाएगा। और ये सब प्रायोजित तरीके से वो हत्या का अंजाम दिए हैं। उसके घर में खुद पाँच छः लोग हैं और सबकी मानसिकता वही, वो लोग को विचारधारा यही थी कि अगल बगल का कोई अगर हमारे खिलाफ आवाज़ उठाए तो गोली मार दो, उनकी हत्या कर दो, इतना डर बैठा दो कि लोग हमारे सामने खड़ा होने की हिम्मत न करें। और इन लोगों ने वही किया।
अच्छा, गांव में आंसू अगर ये बताया जा रहा है, गांव में जो इसकी दहशत थी, जो गांव में इसकी दहशत थी, वो दहशत जो है वो लोग ये बता रहे हैं कि बहुत ज़्यादा थी। अट्ठारह अट्ठारह लोगों के ऊपर मुकदमा और उसके बाद तमाम तरीके से अवैध कब्जा करना, ये चीज़ें धौंस जमाता था। तो गांव के लोगों ने मिलकर एक बड़ी कार्रवाई, अगर, और अगर ये बात किया जाए शासन प्रशासन की तरफ से कार्रवाई अगर इसके ऊपर हुई होती, पहले शिकंजा कसा होता तो शायद ये इतनी बड़ी घटना नहीं होती। सही है कि नहीं?
जी बिल्कुल। और ये तो आप देख ही रहे हैं, उसके जो रौब की बात कर रहे हैं, उसके दबंगई की बात कर रहे हैं, वो तो साक्षात प्रमाण है। और अगल बगल के लोगों के भाई देखिए, लोग मुंबई, दिल्ली और कहीं न कहीं किसानी मजदूरी से लोग जुड़े हैं। अब इसके पास, इसके घर में तीन तीन सरकारी सर्विस वाले हैं, इसके पैसे की कमी तो है नहीं, तो ये तो उत्पाद इसीलिए कर रहा था कि हमको पैसे की ज़रूरत है ना, और लोगों को फंसाएंगे तो लोग गरीब गुरबा मजदूर लोग तबके के लोग हैं, परेशान हो हो के सब लोग हमसे डर जाएंगे। और यही कहना चाहता था, यही कर रहा था ये। और हम तो यही शासन प्रशासन से मांग करेंगे कि दरोगा को बर्खास्त किया जाए, इसको दोबारा नौकरी न भेजा जाए, नहीं तो ये समाज में पता नहीं कितना अपराध अपराधियों को पैदा कर देगा।
लोगों की मांग है कि इसकी नौकरी के जगह पर अनुराग की बहनों में से किसी न किसी को नौकरी दिया जाए, क्योंकि अब अनुराग के परिवार में वो चिराग बुझ गया है, जो चिराग जो है वो आने वाली जनरेशन को बढ़ाता और जो आ, उनके परिवार का सहारा बनता, लेकिन कहीं न कहीं एक अपराधी की वजह से और एक मन बढ़े की वजह से आज उनके घर का चिराग बुझ गया। इस पे आपकी क्या राय है?
जी बिल्कुल, जो लोग ये मांग कर रहे हैं मैं उनके साथ खड़ा हूँ, उनका मैं समर्थन करता हूँ, क्योंकि वही बच्चा तो था। बेटियों की शादी हो जाएगी, वो अपने ससुराल चली जाएंगी, वो माँ बाप के बुढ़ापे का सहारा उस वंश को आगे बढ़ाने वाला वही तो था, उसका वंश खत्म हो गया है। एक बेटे की हत्या नहीं हुई है, एक बेटे की हत्या के साथ साथ उसके माँ के आंचल सूनी हो गई, उसकी बहनों के उम्मीद खत्म हो गई, उस बाप का सहारा चला गया। वो बहनें ससुराल से अपने अगर जब मायके आएंगी तो उसके मायके में कौन रहेगा, उसका भाई नहीं रहेगा तो माता पिता
बहन का एक बयान जो है वो लगातार टीवी स्क्रीन पर लोग सुन रहे हैं कि मेरा भाई जो है वो मेरे साल मेरे साथ सोलह वर्ष था और मैं सोलह सौ सोलह सौ बार जन्म लूंगी, लेकिन तब भी ऐसा भाई अब नहीं पाऊंगी।
नहीं पाएंगे। और बच्चा हमारे रिलेशन का, हम तो वो लोग जान रहे हैं ना, वो बच्चा इतना होनहार था और आपको जानकारी भी होगी, वो बच्चा नेशनल लेवल पर टाइकंडो का सिल्वर मेडल पदक तीन तीन चार चार बार वो मेडल जीता है, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेडल जीता है। वो देश का भविष्य था, वो माँ बाप का चिराग था, वो बहनों का उम्मीद था। वो समाज में आता था, अगर वो जिस दिन अगर वो समाज में अगर वो मेडल जीत के लाता, ओलंपिक में मेडल देता, तो इस देश के, इस गांव का, इस लोगों का सबका सम्मान गर्व से ऊंचा हो जाता है।
बिल्कुल, पूरे जिले का, पूरे प्रदेश का।
लेकिन ये आतताइयों ने, ये आतंकवादी सोच की विचारधारा के लोगों ने उसका एक सेकंड में काम को ख़त्म कर दिए।
बताइए, सोचिए।
उस मासूम का कोई दोष, जो ये लोग ज़मीनी विवाद ज़मीनी विवाद बता रहे हैं, ज़मीनी विवाद एक अलग मैटर है, ज़मीन का विवाद जो अलग चीज़ है, लेकिन उस बच्चे से ज़मीन का कोई वास्ता नहीं था। सच्चाई तो ये है, इन लोगों ने अपने जो होता है ना कि हम अपने बाहुबल, अपने दबंगई दिखाने के लिए उसका कत्ल कर दिया, ताकि अगल बगल के लोग हमसे डर के रहें, हम जितना चाहें जहाँ चाहेंगे वहाँ ज़मीन कब्जा कर लेंगे। चूँकि ये ज़मीन ग्राम समाज की है, प्रधान जी द्वारा हमको पता चला, कल इस ज़मीन की मापी भी हुई है।
आंसू, इस मामले में एक और बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है। क्या आपको पता है कि दरोगा की, राजेश जो दरोगा था इसके घर में, उसकी शादी पड़ी हुई थी और वो शादी जो है अब वो कैंसिल हो गई है।
लड़की के पक्ष वाले कहते हैं कि हम अपनी बेटी को हत्यारे के घर में नहीं देंगे। क्या इसके बारे में कुछ आपको पता है? इसी महीने में उसके 25 या 28 को शादी थी और वो शादी जो है अब कैंसिल हो गई।
मैं तो इस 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 पल के लिए थोड़ा से अपने आप को खुश महसूस करूँगा, क्योंकि उस बहन का जीवन बच गया।
हम्म,
नहीं तो सोचिए कि अगर वो उससे शादी होती उस लड़की से, ये लोग की मानसिकता यही थी, अक्सर अमूमन देखे होंगे परिवारों में थोड़ा अनबन होता है रहता है। अगर वो बहन की शादी हुई होती तो ये कसाई किस्म के आदमी उसके साथ यही कर देते।
बिल्कुल।
वो तो बच गई, वो बच गई इस हत्यारे के घर में आने से।
हम्म, हम्म,
नहीं वो समाज में मुंह दिखाने लायक नहीं होते। यही घटना अगर एक महीने बाद करते हैं तो बेचारी मुंह कहाँ दिखाती, हत्यारे की पत्नी बन के जीना पड़ता उसको पूरा जीवन, या तो जेल में चला जाएगा।
सही बात। बिल्कुल।
वो अब वो वो बहन बच गई, उसका जीवन बच गया, उसके सारे सपने बच गए, रह गए। नहीं तो इसके साथ शादी करती, अगर यही घटना एक महीने बाद होती तो हत्यारा की पत्नी कहलाती और वह जीवन, पूरा जीवन उसका नर्क बन जाता जीते जी, पूरा जीवन खत्म हो जाता।
उसका पूरा जीवन जो है।
बताइए अगर इस प्रवृत्ति के लोग होंगे, हत्यारे होंगे, तो अपनी अगर उसके दिल में कोई इच्छा रहती तो डर के मारे लोगों से नहीं कहते कि हमें इस चीज़ की ज़रूरत है, हमें इस चीज़ चाहिए। जिसके घर में हत्यारे होंगे वहाँ खुशहाली कैसे आएगी?
आंसू इसके घर में जो है वो ऐसा सूचना है, लोग बताते हैं कि इसी घर में जो है वो आठ आठ दस दस लोगों की मीटिंग होती थी और वो मुर्गा मटन मछली खिलाता था बना बना के, ताकि लोगों का जो है आ, लोगों से वो रणनीति बनाता था। ये वही घर है, ये पता है आपको?
घर यही है, लेकिन जो रणनीति बनाने की जो एरिया है वो पीछे है।
पीछे है। अच्छा,
पीछे वहाँ मुर्गा दारू हमें अगल बगल के लोगों से जानकारी मिली है कि वही पीछे बाउंड्री किया हुआ है, वहीं किचन भी बनाया हुआ, वहीं मुर्गा मछली तमाम शराब वराब वगैरह जो भी उसकी थी, तो दस बीस लोगों को अपने आपराधिक किस्म के लोगों को बुलाता था और लोगों को खिलाता पिलाता।
खिलाता था
आए दिन उसकी यहाँ पार्टी हुआ करती थी और ये लोगों को
पूरा एकदम राक्षसी विचार।
पूरा लोगों को एकदम दहशत बैठा देगा, अगर अगर एक तरफ बचाने वाला नहीं मिलेगा।
हाँ हाँ हाँ।
इस प्रवृत्ति का वो आदमी था। हम तो यही शासन प्रशासन से चाहेंगे जो बच्चा चला गया वो तो वापस आएगा नहीं, लेकिन और किसी के घर ऐसी घटना ना घटे, ये लिए इस हत्यारों को जी जेल के सलाखों को से बाहर नहीं आना चाहिए।
इन लोगों के ऊपर कड़ी से कड़ी।
अगर ये लोग बाहर आएंगे तो किसी के साथ कुछ भी कर सकते हैं। और ये जो जो इसके घर में सरकारी सर्विस में इसके इसका एक चाचा सफाई कर्मी में है और एक जो दरोगा है वो तो आप जान ही रहे हो, उसकी मास्टरमाइंड है पूरा।
वो तो गिरफ्तार हो गए।
तो इन लोगों को जेल से बाहर नहीं आने देना चाहिए। शासन प्रशासन से हमारी यही मांग है। और इस ज़मीन को जो इसको जो, जो घर बना हुआ है इसको बुलडोजर चलवा के पूरी ध्वस्त करके और जो पीड़ित परिवार के नाम पे ज़मीन पट्टा कर देना चाहिए, क्योंकि उन लोगों को सहारा नहीं बचा है।
बुलडोजर।
वो लोग किसके सहारे जिएंगे?
तो आप ये देख सकते हैं, ये हमारे साथ आंसू थे जो हम जानकारी जो है दे रहे थे कि आखिरकार इस घर में कैसे वो अपने गुर्गों के साथ बैठकर सारी रणनीति सेट करता था और ये उसका आतंक जो था वो गांव में कैसे उसका आतंक था। ये तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ आंसू थे। बाकी फिलहाल इस वीडियो में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।